हे दोस्तों वीडियो पर क्लिक करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर से मैं आपके लिए लेकर आया हूं पार्ट टू रूट वर्ड्स का सफिक्स और प्रिफिक्स का पहला वीडियो हमने बनाया था एल्फाबेट पर अब विदाउट टाइम वेस्ट किये अ आपके सामने जिसका मतलब होता है बाय बाय का मतलब दू या दू किसी वी परकार से हम जब दो два शचब्द का परियोग करते हैं किसी दूसरे शब्द के साहथ तो उसके लिए बयाइय शचप्द करिया जाएगा जैसे कि हमारे सामने पहला वर्ड आता है बाई एन्वल बाई एन्वल का मतलब होता है द्वी वार्शिक दो शालों में एक बार होने वाला जैसे कि आप अगर इस वर्ड को देखने की कोशिश करें तो या लिखावा एन्वल जिसका मतलब होता है वार्शिक तो by-annual मतलब dwee worship बिल्कुल सही या फिर दो वर्षों का फिर आप देखेंगे तो by cycle cycle आप देखी सकते हैं और by cycle का मतलब होता है दुपईया वहन जो दुपईयों पर चलने वाला होता है उसे दुपईया कहते हैं यानि दुपईयों वाला या dwee पर आता है बाइलिंग्वल जैसे कि हम शब्द लिंग्वल से पता कर सकते हैं लिंग्वल मतलब भासा होता है और बाइलिंग्वल मतलब द्वी भाशिय एक ऐसा व्यक्ति जो दो भासाओं का प्रियोग करता हो एक ऐसी किताब जिसमें दो भासाओं का प्रियोग किया गया हो उसे हम bilingual कहते हैं last and final आता है monthly यानि के bimonthly bimonthly लिखा द्वी मासिक बोल सकते हैं या फिर दो मास में एक बार होने वाला दोस्तों इस तरीके से आप b यानि के by alphabet तो भी है लेकिन जो हमारा prefix है वो b i यानि by है अब उसके अंदर हमने चार एक्जामपल देखे इसको आप अगर ढंक से समझ लेते हैं तो आपको कभी इसकी शमस्या नहीं आएगी next की तरब बढ़ेंगे लिखावा है bio सबी जैसे जानते हैं biology इस bio का मतलब क्या होता है bio का मतलब होता है जीव या जीवन जब कभी भी आप किसी life की बात करना चाहते हैं तो bio शब्द का परियोग किया जाता है for example biology सब जानते हैं biology अपने आप में एक क्या है जीव विज्ञान है क्या है जना अब जीव विज्ञान जब आप bio लगाते हैं तो जीव तो आपके सामने आई गया और लौजी विज्ञान को बताता है तो ये क्या हो गया जीव विज्ञान हो गया फिर आप देखते हैं बायो ग्राफर बायो ग्राफर बायो मतलब हो गया जीव या जीवन ग्राफर मतलब रचना करने वाला तो जीवन रचना कार जीवन रचना कार तो बाईोग्राफर था, अब एक बाईोग्राफी है. बाईो फिर से आपके लिए जीवन हो गया second. और ग्राफी मतलब चरित्र, यानि जीवचरित्र. जब आप इसकी बात करते हैं, तो जीवचरित्र या जीवचरित्र भी का जा सकता है. घ्रान रखेंगे. लास्ट और फाइनल भी अल्फाबेट का आपके समने आता है एक और शब्द बाउंड बाउंड का जनाब मतलब होता है दिसा निर्देशक यानि जो उस दिसा में चलने वाला होता है या फिर बाद्य इसके दो मतलब निकलते हैं फर एक्जामपल यहां लिखावा है नौर्थ बाउंड जो उत्तर दिसा में चलने को बाद्य हो उसे नौर्थ बाउंड कहा जाता है फिर आता है East Bound East Bound का मतलब होता है जैसे की उतर में चलने वाला तो East Bound मतलब पूर्वो में चलने वाला बिल्कुल सही अब कहीं कहीं इसका मतलब बाद्दे भी होता है तो लिखावा है House Bound House Bound का मतलब हो गया जो घर की वज़र से बाद्दे है यानि घर की परस्तितियों की वज़से रुका हुआ है वो चाहकर भी वो काम नहीं कर सकता उसे कहते हैं house bound next की तरफ बढ़ेंगे weather bound आप कुछ करना चाते हैं लेकिन आप सिरफ weather की वज़से नहीं कर पा रहे हैं इसका मतलब हुआ कि आप क्या है sir weather bound है weather bound मतलब मौसम की वज़से बादित है बिलकुल सही इस तरीके से हमारा ये वीडियो हुआ खत्म आगे एक और वीडियो हम आपके लिए जल्दी ही लेकर आने की कुछिस करेंगे तब तक देखते रहे हैं थैंक यू टीप सेरीं